फर्स्ट यहाँ पर आप टाइप करिए office customize tool. Then उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट जो लिंक दिखाई दे रही है, जो देखिए यहाँ पर office customize tool Microsoft 365 apps admin centre, just इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप सेम टू सेम इसी पेज में आप रीडायरेक्ट कर जाएंगे। Then उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ कस्टमाइजेशन करना पड़ेगा। जस्ट यहाँ पर आप टाइप करिए office development tools. Then उसके बाद एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप फर्स्ट लिंक ही यहाँ पर दिखाई दे रही है, जो देखिए download office development tools from official Microsoft. Just इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप सेम टू सेम इसी पेज में रीडायरेक्ट कर जाएंगे, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। Then यहाँ पर आपको एक छोटा सा टूल को डाउनलोड करना पड़ेगा, जो देखिए बाय डिफॉल्ट इंग्लिश है लैंग्वेज, मैं इंग्लिश ही रखता हूँ। Then उसके बाद मैं डाउनलोड बटन में क्लिक करता हूँ। 2021.xml जस्ट यहाँ पर आप टाइप करिए। Then उसके बाद ये है टोटली कॉमन, जो देखिए एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए setup space forward slash configure space office 2021.xml, जो भी आपने नाम दिया है। तो फिलहाल मैं यहाँ पर office 2021 दे रहा हूँ। अगर आप वर्ड को, तो फिलहाल मैं यहाँ पर वर्ड बटन वर्ड में क्लिक करता हूँ। Then उसके बाद यहाँ पर वर्ड ओपनिंग हो रही है फर्स्ट टाइम, तो यहाँ पर आपका थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, जो देखिए सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। Then उसके बाद यहाँ पर प्राइवेसी मैटर, जस्ट इसको आप क्लोज बटन में क्लिक कर दीजिए। Then उसके बाद मैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स में क्लिक करता हूँ। ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए सक्सेसफुली ओपन हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। Then उसके बाद यहाँ पर अदर्स जो टैब हैं, जो देखिए सक्सेसफुली टैब वर्क करिए, कोई भी एक्सपेंस। तो मैं बहुत दिन के बाद आप लोग के लिए फिर से windows 11 का ट्यूटोरियल लेकर आ चुका हूँ। सो आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, सो प्लीज इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। सो आज का जो हम लोग टॉपिक देखेंगे, windows 11 सिस्टम में हम लोग office 2021 को कैसे डाउनलोड करेंगे, कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे, ए टू जेड मैं आप लोग के लिए शेयर करूंगी। तो पहले मैं आप लोग के लिए कुछ information शेयर करना चाहता हूं, नहीं तो बाद में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है। फर्स्ट, आपके सिस्टम में प्रॉपरली internet connectivity होना चाहिए। एंड अगर आपके सिस्टम में पहले से कोई भी ऑफिस पैक इंस्टॉलेशन है, मान के चले 2016 नहीं तो 13 नहीं तो जो भी ऑफिस पैक है उसको पहले अनइंस्टॉलेशन कर लीजिए। अनइंस्टॉलेशन करने के बाद ही आप 2021 को इंस्टॉलेशन करेंगे तो आप प्रॉपरली वर्क कर पाएंगे।
तो चलिए हम लोग देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। इससे पहले मैं आप लोग के लिए वर्जन चेक करके दिखाई देता हूं मैं अभी कौन सा वर्जन यूज कर रहा हूं। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए मैं यहाँ पर windows 11 का प्रो वर्जन यूज कर रहा हूँ। अगर आप windows 10 यूज कर रहे हैं तो 10 में भी आप इंस्टॉलेशन कर पाएंगे, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। इससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप लोग वीडियो देख के चले जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते। इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए आपको कोई भी पैसा वगैरह नहीं लगेगा, ये बिल्कुल फ्री है। यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview and question answer भी मिल जाएगा। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। Then उसके बाद हम लोग मूव करते हैं कैसे office 2021 को डाउनलोड करेंगे। तो देखिए इसके लिए आप कोई भी एक ब्राउजर को ओपन करिए। ब्राउजर को ओपन करने के बाद जस्ट यहाँ पर आप टाइप करिए office customize tool. Then उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट जो लिंक दिखाई दे रही है, जो देखिए यहाँ पर office customize tool Microsoft 365 apps admin centre, just इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप सेम टू सेम इसी पेज में आप रीडायरेक्ट कर जाएंगे। Then उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ कस्टमाइजेशन करना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग step by step customization follow करते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखा आर्किटेक्चर, जो देखिए यहाँ पर 32 बिट एंड 64 बिट दोनों यहाँ पर अवेलेबल है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग windows 11 यूज कर रहे हैं, तो windows 11 में तो 32 बिट वर्जन अवेलेबल है नहीं, तो ओनली 64 बिट वर्जन अवेलेबल है। तो यहाँ पर हम लोग 64 बिट को चूज करते हैं। Then उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं प्रोडक्ट। प्रोडक्ट में जो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा बॉक्सेस दिखाई दे रही है। जो फर्स्ट ऑप्शन है जो देखिए office सुइट्स, जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो देखिए office 2019 भी अवेलेबल है, 2021 भी अवेलेबल है एंड यहाँ पर Microsoft 365 भी यहाँ पर अवेलेबल है। तो फिलहाल यहाँ पर हम लोग 2021 को इंस्टॉलेशन करेंगे। तो इसके लिए फर्स्ट जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए office L T S C professional plus 2021, just इसके ऊपर हम लोग क्लिक करते हैं। Then उसके बाद यहाँ पर जो देखिए तीनों बॉक्स दिखाई दे रही है, इन बॉक्स को आप स्किप कर दीजिए, यहाँ पर आप कोई भी छेड़छाड़ मत करिए। Then उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए अपडेट चैनल, अपडेट चैनल में बाय डिफॉल्ट जो देखिए यहाँ पर office 2021 आ, यहाँ पर सेट हो चुका है। Then उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए सेकेंड में यहाँ पर सिलेक्ट the version, जो देखिए यहाँ पर दोनों ऑप्शन है, तो फिलहाल हम लोग लेटेस्ट को ही चूज करते हैं। Then उसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एप्स, जो देखिए आप क्या क्या यहाँ पर इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं सिस्टम में। जो देखिए यहाँ पर हम लोग एक्सेस है, स्काइप है, वन नोट है, पावर पॉइंट है, वर्ड है, एक्सेल है, वन ड्राइव है, आउटलुक है एंड पब्लिशर है। अगर आपको इन सबसे नहीं चाहती हैं तो मान के चलिए आपको only Word, Excel, PowerPoint and Outlook जो भी चाहिए तो आप उसको चूज कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से थोड़ा सा कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं तो कस्टमाइजेशन भी कर पाएंगे। तो फिलहाल मैं यहाँ पर स्काइप फॉर बिजनेस ये बाय डिफॉल्ट ऑफ है, अगर आप ऑन करना चाहते हैं तो ऑन कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर जो भी है मैं इसको यहाँ पर ऑन रखता हूँ। अगर आपका कोई भी रिक्वायरमेंट थोड़ा सा अलग है तो आप यहाँ से कस्टमाइजेशन कर पाएंगे। तो फिलहाल मैं इसको पब्लिशर को मैं यहाँ से ऑफ कर रहा हूँ। देन जो भी है मैं इसको रखता हूँ। देन इसी तरह यहाँ पर वन ड्राइव को भी मैं यहाँ से ऑफ कर लेता हूँ। तो फिलहाल मेरे पास क्या है, जो देखिए एक्सेस है, वन नोट है, पावर पॉइंट है, वर्ड है, एक्सेल है एंड आउटलुक है। जो भी यहाँ पर ऑन है सेम टू सेम यही इंस्टॉलेशन होगा। अदर्स जो भी आपने ऑफ कर दिया है ये इंस्टॉलेशन नहीं होगा। आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका हो। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन है, जस्ट मैं यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए लैंग्वेज, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सिलेक्ट प्राइमरी लैंग्वेज, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो बहुत सारा लैंग्वेज यहाँ पर आपके सामने ओपन हो जाएगा। बाय डिफॉल्ट हम लोग इंग्लिश रखते हैं, जो देखिए इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट, जस्ट मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। देन उसके बाद एडिशनल लैंग्वेज है, अगर आप लोग ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर दीजिए। देन उसके बाद मैं नेक्स्ट बटन में क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इंस्टॉलेशन ऑप्शन, जो देखिए बाय डिफॉल्ट जो भी है आप इसको सेम टू सेम ऐसे रहने दीजिए। यहाँ पर आप कोई भी छेड़छाड़ मत करिए, अगर आप छेड़छाड़ कर देंगे तो बाद में जाके आपको एरर आ सकती है। तो फिलहाल मैं जो भी है मैं इसको रखता हूँ। देन उसके बाद मैं नेक्स्ट बटन में क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए अपडेट एंड अपग्रेड, जो देखिए यहाँ पर जो भी है मैं इसको ही रखता हूँ, सेम टू सेम ऐसा ही रखता हूँ, कोई भी यहाँ पर हम लोग छेड़छाड़ नहीं करेंगे। देन उसके बाद मैं नेक्स्ट बटन में क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए लाइसेंस, जस्ट यहाँ पर आप देख पा रहे हैं automatically accept the licence term, just मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखो ऑल information है, यहाँ पर जो भी है सेम टू सेम ऐसे रहने दीजिए, यहाँ पर आप कोई भी छेड़छाड़ मत करिए। देन उसके बाद मैं नेक्स्ट बटन में क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर जनरल का ऑप्शन है, तो इस ऑप्शन को आप स्किप कर दीजिए, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। देन उसके बाद मैं नेक्स्ट बटन में क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने जो जो यहाँ पर कस्टमाइजेशन किया है, यहाँ पर ऑल समरी यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे रही है। जो देखा, अगर आप फिर भी कोई भी कोई कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पर बैक जाके आप कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। फिलहाल जो भी है मैं इसको रखता हूँ। Then उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। लास्ट में एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा जो देखिए फिनिश का ऑप्शन, जस्ट यहाँ पर आप फिनिश बटन में क्लिक कर दीजिए। फिनिश बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी काम था टोटली कंप्लीट हो चुका है। Then उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए इंपोर्ट, एक्सपोर्ट एंड रीसेट का ऑप्शन है। तो फिलहाल यहाँ पर हम लोग एक्सपोर्ट ऑप्शन में क्लिक करेंगे। एक्सपोर्ट ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए keep current setting and second option है office XML format and third option है ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट्स। तो फिलहाल यहाँ पर हम लोग ऑफिस ओपन एक्सएमएल फॉर्मेट को चूज करेंगे, जो देखिए सेकंड जो ऑप्शन है जो देखिए। Then उसके बाद आप ओके बटन में क्लिक कर दीजिए। ओके बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक लाइसेंस एग्रीमेंट ओपन हो चुका है। Then उसके बाद यहाँ पर आप I accept the terms licence agreement में क्लिक करिए। Then उसके बाद यहाँ पर आपको फाइल नेम दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर फाइल नेम देखिए बाय डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन है। अगर आप इस फाइल नेम को रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। अगर आप सोच रहे होंगे जो नहीं मैं इसको चेंजेस करना चाहता हूँ तो चेंजेस करने के लिए आप चेंजेस भी कर पाएंगे। तो फिलहाल मैं यहाँ पर चेंजेस कर रहा हूँ, जो देखिए office 2021 जो मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ। चलिए मैं यहाँ पर दे रहा हूँ सेम टू सेम इसी नेम को आपको बाद में एक ऑप्शन में ऐड करना पड़ेगा। तो जो भी नेम आप रखना चाहते हैं सोच समझ के रखिए। जो देखिए यहाँ पर मैंने नेम दिया है office 2021। ओके, then उसके बाद आप एक्सपोर्ट बटन में क्लिक कर दीजिए। एक्सपोर्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए एक एरर आ चुका है, जो देखिए जस्ट यहाँ पर आप कीप बटन में क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक एक्सएमएल फाइल डाउनलोड हुआ है, ओनली एक्सएमएल फाइल। Then उसके बाद यहाँ पर जो भी काम था टोटली कंप्लीट हो चुका है। Then उसके बाद ये फाइल आपको कहाँ पर मिलेगा, ये फाइल आपको डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग मूव करते हैं डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पर हम लोग डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर आ चुके हैं। Then उसके बाद यहाँ पर हम लोग इसको टोटली काट कर लेते हैं, ये जो हम लोग ने एक्सएमएल फाइल जो जनरेट किया है। चलिए यहाँ से हम लोग ने काट कर लिया है। Then उसके बाद आप डेस्कटॉप में एक फोल्डर क्रिएट करिए। तो चलिए राइट क्लिक करते हैं, then उसके बाद एक फोल्डर में क्लिक करते हैं। फोल्डर में क्लिक करने के बाद आप फोल्डर का नेम कुछ भी रख सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर office 2021 में दे रहा हूँ। Then उसके बाद इस फोल्डर को ओपन करिए। फोल्डर को ओपन करने के बाद एक्सएमएल फाइल को जो हम लोग ने कॉपी किया, काट किए थे, यहाँ पर आप इसको पेस्ट कर दीजिए। यहाँ पर जो भी काम था टोटली कंप्लीट हो चुका है। Then उसके बाद फिर से हम लोग को ब्राउजर में जाना पड़ेगा।
तो यहाँ पर जो भी था टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद आप फिर से ब्राउजर को ओपन करिए। ब्राउजर को ओपन करने के बाद जस्ट यहाँ पर आप टाइप करिए office development टूल्स। देन उसके बाद एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप फर्स्ट लिंक की यहाँ पर दिखाई दे रही है, जो देखिए download office development tools from official Microsoft. Just इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आप सेम टू सेम इसी पेज में रीडायरेक्ट कर जाएंगे, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। देन यहाँ पर आपको एक छोटा सा टूल को डाउनलोड करना पड़ेगा, जो देखिए बाय डिफॉल्ट इंग्लिश है लैंग्वेज, मैं इंग्लिश ही रखता हूँ। देन उसके बाद मैं डाउनलोड बटन में क्लिक करता हूँ। डाउनलोड बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो देखिए इसका जो एक छोटा सा टूल था ये डाउनलोड हो चुका है। ये फाइल भी आपको डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर मिल जाएगा। चलिए हम लोग डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर आ चुके हैं। देन उसके बाद यहाँ से इसको टोटली काट कर लेते हैं। काट करने के बाद मैं ब्राउजर को मिनिमाइज कर लेता हूँ। देन उसके बाद हम लोग ने जो एक डेस्कटॉप में एक फोल्डर क्रिएट किए थे, जो देखिए office 2021 नाम के, तो इसी फोल्डर के अंदर आप इसको पेस्ट कर दीजिए। देन जो भी काम था टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ कस्टमाइजेशन करना पड़ेगा। कहाँ पर कस्टमाइजेशन करेंगे, चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो देखिए ये जो हम लोग ने office devlopment टूल को डाउनलोड किया है, ये एग्जैक्टली ये जिप फॉर्मेट में है, तो इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए आप इसके ऊपर डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। येस बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक लाइसेंस एग्रीमेंट ओपन हो चुका है। अगर आप लोग रीड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप दिखाई दे रही है जो देखिए click here to accept Microsoft software licence term, just इसके ऊपर आप क्लिक करिए। देन उसके बाद आप कंटिन्यू बटन में क्लिक करिए। कंटिन्यू बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है, जो देखिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपने जो फोल्डर क्रिएट किया है, हम लोग फिलहाल डेस्कटॉप में फोल्डर क्रिएट किया है। आपने डाउनलोड्स के अंदर रख सकते हैं, नहीं तो डॉक्यूमेंट्स के अंदर, नहीं तो कोई भी ड्राइव के अंदर रख सकते हैं। ये टोटल आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। तो फिलहाल हम लोग ने डेस्कटॉप के अंदर एक फोल्डर क्रिएट किए थे, जो देखिए यहाँ से डेस्कटॉप को चूज करना पड़ेगा। डेस्कटॉप को चूज करने के बाद यहाँ पर आप दिखाई दे रही है फोल्डर का नेम, जस्ट इस फोल्डर को नेम को सिलेक्ट करिए। देन उसके बाद आप ओके बटन में क्लिक करिए। ओके बटन में क्लिक करने के बाद ये जो फाइल है टोटली एक्सट्रैक्ट हो चुका है, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। देन उसके बाद यहाँ पर जो भी काम था टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है सर्च का ऑप्शन, जस्ट यहाँ पर आप सर्च बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर टाइप करिए cmd, जो देखिए cmd, cmd का जब भी आप ओपन करेंगे तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करिए। अगर आप रन एज एडमिनिस्ट्रेटर नहीं करेंगे तो आपके सामने एरर आ जाएगा। देन उसके बाद येस और नो का ऑप्शन है, जस्ट यहाँ पर आप येस बटन में क्लिक कर दीजिए। येस बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप टाइप करिए जो देखिए cd, C D. Then उसके बाद यहाँ पर ये जो फोल्डर का पाथ है, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए ये जो पाथ है इसको टोटली यहाँ से आप कॉपी कर लीजिए, बेस्ट ऑप्शन होगा। देन उसके बाद इस cmd में इसको पेस्ट कर दीजिए। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद हम लोग इस फोल्डर के अंदर आ चुके हैं। जो देखिए ये जो फोल्डर है, हम लोग इस फोल्डर के अंदर आ चुके हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक कमांड यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। कमांड क्या है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो कमांड है जो देखिए setup, A C T U P setup, then उसके बाद स्पेस दीजिए, देन उसके बाद स्लैश दीजिए, देन उसके बाद यहाँ पर आप टाइप करिए configure, C O N F I G U R E, जो देखिए कॉन्फ़िगर, देन उसके बाद स्पेस दीजिए। स्पेस देने के बाद यहाँ पर हम लोग ने जो थोड़ी देर पहले जो एक एक्सएमएल फाइल जो यहाँ पर जनरेट किए थे, जो देखिए office 2021 डॉट XML file, ये एक्सएमएल फाइल है। हाँ, ये कोई भी ब्राउजर का फाइल नहीं है, ये एक्सएमएल फाइल है, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। जो देखिए अगर आप एक्सटेंशन को ओपन करेंगे तो ये एक्सएमएल फाइल होगा। तो चलिए यहाँ पर आपको सेम टू सेम नेम को यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ O double F I C E two thousand twenty one dot X M L, just यहाँ पर आप टाइप करिए। देन उसके बाद ये है टोटली कॉमन। जो देखिए एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए setup space forward slash configure space office 2021 dot XML, जो भी आपने नाम दिया है। तो फिलहाल मैं यहाँ पर office 2021 दे रहा हूँ, अगर आप लोग दूसरा कोई नेम देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखे Microsoft का एक विंडो ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर जो भी काम था टोटली कंप्लीट हो चुका है। आप cmd को मिनिमाइज कर लीजिए। देन उसके बाद इस फोल्डर को भी मिनिमाइज कर दीजिए। देन उसके बाद आपके सिस्टम में प्रॉपरली internet connectivity होना चाहिए। अगर आपके पास मोबाइल डेटा से करेंगे तो बहुत ही टाइमिंग लग जाएगा। अगर आपके पास ब्रॉडबैंड नहीं तो वाईफाई है तो, तो बेटर ऑप्शन होगा। तो यहाँ पर मिनिमम 10 टू 15 मिनट टाइमिंग लग सकती है, डिपेंडिंग करती है आपके इंटरनेट के स्पीड के ऊपर। अगर आपके इंटरनेट के स्पीड बहुत ही फास्ट है तो ज़्यादा टाइमिंग नहीं लेगा, अगर स्लो है तो टाइमिंग लग सकती है। कुछ दिन पहले मैंने आप लोग के लिए और भी एक ट्यूटोरियल प्रोवाइड किए थे, जो देखिए office 2024 रिलीज हो चुका है। अगर आपने नहीं देखा होगा तो कैसे डाउनलोड करेंगे, कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे, तो मैं इसके ऊपर पहले से एक ट्यूटोरियल क्रिएट किया हूँ।
आप लोग जाके विजिट कर सकते हैं कैसे हम लोग इंस्टॉलेशन करेंगे एंड उसका फीचर्स क्या है ए टू जेड मैंने शेयर किया है। तो मैं कोशिश करूंगी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो मैं आई बटन में उसका लिंक देने के लिए। सो प्लीज इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए आपको कोई भी पैसा वगैरह नहीं लगेगा, ये बिल्कुल फ्री है। एंड सब्सक्राइब करने के बाद आप जरूर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए जो भी कॉन्फ़िगरेशन था हम लोग ने कर लिया है। देन उसके बाद यहाँ पर ऑनलाइन डाउनलोड हो रही है, ऑनलाइन डाउनलोड हो रही है, ऑफलाइन नहीं, ऑनलाइन डाउनलोड हो रही है। तो इसके लिए आपके इंटरनेट का स्पीड बहुत ही फास्ट होना चाहिए। आई थिंक आप लोग जानती होंगे जो networking guruji नाम से एक फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज है। अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो आप जरूर फॉलो कर लीजिए। तो वहां पर भी मैं बहुत सारे information एंड वीडियोस शेयर करता हूँ। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगी, आप जरूर फॉलो कर लीजिए। तो देखिए इसको टोटली कंप्लीट होने में थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो तब तक मैं काम करता हूँ, इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। ये ट्यूटोरियल कंप्लीट हो जाने के बाद बाकी सारा जो भी प्रोसेस है उस प्रोसेस का हम लोग स्टेप बाय स्टेप कंटिन्यू करेंगे। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुली इंस्टॉलेशन हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद आपके सामने दो तीन पॉपअप भी आ सकती हैं, जो देखिए इंस्टॉलेशन वाज सक्सेसफुली ऐसे करके पॉपअप आ सकती है। तो चलिए कोई बात नहीं है। देन उसके बाद मैं क्लोज बटन में क्लिक करता हूँ। क्लोज बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम लोग ने जो cmd को ओपन करके रखे थे तो इसको मैं टोटली क्लोज कर लेता हूँ। देन उसके बाद हम लोग एक बार वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट को ओपन करके देखते हैं ये सक्सेसफुली वर्क करी है कि नहीं। तो चलिए, तो यहाँ से मैं सर्च कर लेता हूँ। चलिए मैं वर्ड को, तो फिलहाल मैं यहाँ पर वर्ड बटन, वर्ड में क्लिक करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर वर्ड ओपनिंग हो रही है फर्स्ट टाइम, तो यहाँ पर आपका थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, जो देखिए सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर प्राइवेसी मैटर, जस्ट इसको आप क्लोज बटन में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद मैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स में क्लिक करता हूँ। ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए सक्सेसफुली ओपन हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद यहाँ पर अदर्स जो टैब है, जो देखिए सक्सेसफुली टैब वर्क करी है, कोई भी टैब प्रॉब्लम नहीं करी है। सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा जो हम लोग कैसे office 2021 को इंस्टॉलेशन करते हैं windows 11 सिस्टम में। अगर आप windows 10 यूज कर रहे हैं तो windows 10 में भी आप इंस्टॉलेशन कर पाएंगे, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए मैं आप लोग के लिए अकाउंट में जाके भी दिखाई देता हूँ। चलिए तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी कोई भी डाउट आ रही है, कुछ भी क्वेश्चन आ रही है, नहीं तो कोई भी एरर आ रही है, तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। देन इसी तरह मैं यहाँ पर मैं एक्सेल को ओपन करके दिखाई देता हूँ, एक्सेल ओपन हो पा रही है कि नहीं। तो चलिए यहाँ पर मैं एक्सेल को सर्च करता हूँ, जो देखिए यहाँ पर एक्सेल ओपन हो रही है। तो देखिए सक्सेसफुली एक्सेल ओपन हो चुका है। देन उसके बाद मैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स में क्लिक करता हूँ, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा। फिर भी कोई भी डाउट आ रही है, कुछ भी क्वेश्चन आ रही है, तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। कुछ दिन पहले मैंने आप लोग के लिए और भी एक ट्यूटोरियल प्रोवाइड किए थे, जो देखिए office 2024 को जो न्यू लॉन्च हुई है, तो उसको हम लोग कैसे डाउनलोड करेंगे एंड इंस्टॉलेशन करेंगे एंड उसका फीचर्स क्या है, ए टू जेड मैंने शेयर किया है। तो मैं कोशिश करूंगी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो मैं आई बटन में देने के लिए, आप जरूर वॉच कर लीजिए। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। आप लोग वीडियो देख के चले जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते, सो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। ये टोटली फ्री है, तो इसके लिए आपको कोई भी पैसा वगैरह नहीं लगेगा, ये टोटली फ्री है। यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview and question answer भी मिल जाएगा। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते, तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। अगर आप लोग का कोई भी फेसबुक नहीं तो व्हाट्सएप में कोई भी ग्रुप है तो ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। अगर आप लोग windows 11 के ऊपर डिटेल्स में ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं तो, तो आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में आ जाइए। प्लेलिस्ट में आने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे A to Z tutorial available है, जो देखिए windows 11 का। एंड यहाँ पर आदर्श नेटवर्किंग का भी ट्यूटोरियल आपको मिल जाएगा। CCNA, CCNP, Microsoft Exchange server, SQL server, Python network automation, Red Hat Linux, CentOS, Microsoft server, CCNP security, A to Z आपको मिल जाएगा। फायरवॉल, पालो ऑल्टो, तो अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। सो, दोस्तों आज के लिए इतना ही। सो, आने वाले दिन में हम लोग और भी advance to advance networking tutorial मैं जरूर आप लोग के लिए लेकर आ जाऊंगी। सो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसके साथ आप जरूर networking guruji का फेसबुक पेज एंड ट्विटर को भी पेज को भी लाइक एंड फॉलो कर लीजिए। तो मैं इसका लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। सो, दोस्तों आप लोग कौन सा टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल चाहते हैं वो भी प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं कोशिश करूंगी आने वाले दिन में उस टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल देने के लिए। सो, दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.